नमस्कार, आइए बात करता हूँ सबसे पहले मैं आपकी कनिष्ठा उंगली के बारे में। कनिष्ठा उंगली यहाँ सूर्य के पहले कट तक पहुँच गई है। जब इस प्रकार की उंगली हो तो व्यक्ति के जीवन के अंतर्गत व्यक्ति बुद्धिमान होता है, ज्ञानवान होता है, सही बात को, सही अवसर को सही समय पर ग्रहण करता है और सही समय पर निर्णय लेकर के अपने जीवन में उन्नति तरक्की प्राप्त करता है। अच्छी याददाश्त भी व्यक्ति के पास होती है। इसके व्यावहारिक पर पर थोड़ा सा कट का निशान है, तो कुल मिलाकर के इस समय पर थोड़ा अपनी भाषा शैली पर नियंत्रण रखें, कोई जल्दबाजी में काम ना करें। वर्तमान की बात कर रहा हूँ। अब बात करता हूँ यहाँ पर आपके सूर्य की उंगली के बारे में। यश मान सम्मान प्राप्त करने के लिए जीवन में सूर्य की उंगली यदि बृहस्पति की उंगली से अच्छी होती है तो व्यक्ति सीढ़ी बाई सीढ़ी यानी कुल मिलाकर अपनी सीढ़ी बाई सीढ़ी जैसे आदमी ऊंचाई की तरफ चलता है, ऐसे अपने स्टेप बाय स्टेप जीवन के अंदर ऊंचाई की तरफ चलता है। साथ ही साथ अपने घर परिवार के साथ में अच्छे संबंध रखता है और कुल मिलाकर के यहाँ किसी प्रकार का कोई बदनामी का योग या कोई भी किसी प्रकार की सर्जरी का योग यहाँ पर नज़र नहीं आता। अब बात करता हूँ यहाँ पर शनि की उंगली की। जब शनि की उंगली की बात करता हूँ तो यहाँ थोड़ा सेकंड पर, पर थोड़े से हल्के स्क्रैचेस हैं, यानी कुल मिलाकर समझ सकता हूँ कि ये इनको ज़्यादा समय के लिए नहीं, नहीं माना जाता। इस तरह का स्क्रैचेस हो जाए तो व्यक्ति के जीवन के अंदर रुपए के लेन देन में व्यक्ति को विशेष रूप से सावधानी बरतनी चाहिए। और कुल मिलाकर के यहाँ कैसी भी स्थिति है आपकी इस समय पर, लेकिन आप महसूस करते हैं कि मेरे पास धन की कमी है, तो ये ऐसी स्थिति के लिए ये वाला चिन्ह माना जाता है। अब बात करता हूँ मैं बृहस्पति की उंगली की। बृहस्पति की उंगली जानी जाती है यहाँ पर पत्नी से संबंध के लिए, जानी जाती है संतान से सुख के लिए। यहाँ पर तो नहीं, लेकिन दूसरे वाले हाथ के अंदर एक क्रॉस का चिन्ह मुझको नज़र आ रहा था, तो यहाँ उस तरह का चिन्ह यदि उस तरफ है, ये जो चिन्ह यहाँ पर नज़र आ रहा है, इसकी वजह से थोड़ा सा पत्नी के साथ तू मैं के व्यक्ति के रिश्ते रहते हैं, वहाँ से इतना समझ सकते हैं। और वर्तमान में संतान का सहयोग नहीं है, ये नीचे वाली लाइनें ये बताती हैं। अब बात करता हूँ यहाँ पर मैं आपके बुध पर्वत की। बुध का पर्वत जाना जाता है, यहाँ पक्की चार रेखाएं खड़ी हैं, यानी निरंतर धन आगमन के लिए ये चार रेखाएं होना अभी अति आवश्यक है। जब तक ये चार रेखाएं हैं, स्थिति कुछ भी आपकी हो, आपके पास में निरंतर धन के आगमन बने रहेंगे, इसमें कोई भी शक नहीं है। या पर्वत पर अगर कोई रेखा नहीं होती, सम होता, तब भी बने रहते, तो कोई दूसरी चिन्ह नहीं मिला है। यहाँ पर बात करता हूँ आपकी, ये Mangal parvat से निकल करके सूर्य पर्वत तक रेखा जाए, यानी कुल मिलाकर के आपके जीवन के अंदर आपने कभी सोचा ही नहीं होगा सरकार से संबंधित कार्यों या नौकरी के लिए, अन्यथा अगर वहाँ प्रयास करते तो आपको वहाँ राज्य सरकार से संबंधित लाभ मिल सकता था, नौकरी मिल सकती थी, या ना मिले तो ऐसा व्यक्ति दूर प्रांतों की सप्लाई करके अपने व्यापार में लाभ उठाता है। साथ ही साथ मंगल पर्व से रेखा गई है, मेहनत से पीछे नहीं हटता। अब बात करते हैं, या आपके यहाँ कोई माल लेने दूर दूर से लोग आए तो व्यक्ति को अच्छा लाभ मिलता है। ये देखिए शनि पर्व है और शनि पर्व पर ये यहाँ से रेखाएं और अच्छी तरीके से कटती हैं, लेकिन साथ ही साथ थोड़ी सी रेखा जो देखती हैं वो बृहस्पति की तरफ, यानी कुल मिलाकर यहाँ इसको माइनस रेखा तो नहीं कह सकते, लेकिन वर्तमान की स्थिति में आगे तक नहीं पढ़ूंगा मैं इसे, सिर्फ यहाँ तक इतना पढ़ सकता हूँ कि आपके पास स्थिति कैसी भी है उस समय थोड़ा सा महसूस करते हैं कि अभी मेरे जीवन के अंदर वो चीज़ नहीं है जो धन की स्थिति मेरे पास होनी चाहिए। ये कई जगह निकल के आई ये वाली बात। अब बात करता हूँ यहाँ पर बृहस्पति के पर्व की। मंगल से निकलकर रेखा निकलें, कुल मिलाकर व्यक्ति के पास स्वयं का मकान होता है। साथ ही साथ अपने जीवन के अंदर अच्छी योजनाओं के द्वारा व्यक्ति उन्नति तरक्की करता है और योजनाएं लगातार बनाता है और यहाँ अपने साहस से उन्हें पूरी भी करता है। तो संसाधन मिलेंगे सारे, ऐसा सामान्य बृहस्पति पर्वत यहाँ पर मौजूद है। इसके बाद मैं बात करूँगा आपकी यहाँ पर सीधा सीधा आपकी यहाँ पर हृदय रेखा की। हृदय रेखा और हृदय रेखा यहाँ जाकर लगभग लगभग शनि पर्व के नीचे ख़त्म हो गई, यानी ऐसा कह सकते हैं, थोड़ा बृहस्पति को देख रही है कि व्यक्ति ऐसी बात नहीं है, जब उसको मौका मिलता है तो उस मौके का लाभ उठा करके व्यक्ति अपने जीवन में तरक्की करता है। मन से बहुत साफ है, किसी के प्रति कोई द्वेष भावना नहीं है, किसी भी प्रकार के यहाँ पत्नी से संबंध खराब के योग भी नहीं है, तो इस तरह की स्थितियों को दिखलाने वाला कोई यहाँ पर शरीर में रोग भी नहीं है। तो पत्नी से अच्छे संबंध, मन से आप सही, बात गुप्त नहीं रखते मन के अंदर छिपा करके, ऐसा दिखने वाली ये आपकी हृदय रेखा है। अब बात करता हूँ मैं Mangal parvat के बारे में। मैंने कहा कि Mangal parvat पर अगर कर्म रेखाएं ना हो तो व्यक्ति आलसी होता है। आपके यहाँ पर कर्म रेखाएं ऊपर हैं तो यहाँ पर एक तरह का जाल है, यानी कि कुल मिलाकर जितनी आप मेहनत कर रहे हैं उसके अनुसार आपका मंगल पर्व आपको लाभ नहीं दे रहा है। यानी पूरे पूरे दिन ड्यूटी करने के बाद यदि व्यक्ति मेहनत करता है तो वो एक अच्छा धन चाहता है अपने जीवन के अंदर, उससे आप संतुष्ट नहीं है, जो भी धन है उससे आप संतुष्ट नहीं है, ऐसा आपका Mangal parvat बताता है। साथ ही साथ बहुत मेहनत करने वाले व्यक्ति भी हैं। अब बात करूंगा मैं यहाँ पर आपकी Buddhi rekha के बारे में। Buddhi rekha जब पूरे हाथ को पार करके लगभग लगभग Chandra parvat तक पहुंच जाए तो ऐसा कहते हैं हमारे शास्त्र में कि ऐसे व्यक्ति को जितना संबंध बनाएगा दूर स्थानों से जुड़ करके, यानी दूर दूर के कोई ऐसा प्रोडक्शन करे कि दूर दूर के व्यक्ति आकर लेकर जाएं या खुद ट्रेडिंग करके उनकी सप्लाई करे, तो व्यक्ति को जीवन के अंदर ज़्यादा लाभ प्राप्त होता है। तो इस प्रकार की Buddhi rekha समानांतर Buddhi rekha है, सही निर्णय लेते हैं, सही मौके पर काम करते हैं और तरक्की भी ज़रूर प्राप्त करेंगे।
आइए बात करता हूँ मैं आपके सीधा Chandra parvat के बारे में। Chandra parvat जहाँ जाना जाता है लंबी यात्राओं के लिए, वहीं इसका संबंध यहाँ Bhagya rekha के साथ जुड़ा। जैसा मैं लगातार बोल रहा हूँ कि यहाँ पर आपकी जब यदि Bhagya rekha के साथ चंद्र रेखाओं से निकल कर रेखा निकलें तो व्यक्ति को दूर के लोगों से जुड़ करके व्यक्ति यदि ज़्यादा काम करेगा तो उसको ज़्यादा वहाँ से लाभ करेगा। तो मैं फिर बार बार आपको कह रहा हूँ, यदि आपके पास कोई मैन्युफैक्चरिंग है तो उसे दूर तक सप्लाई करिए, ट्रेडिंग करिए, वरना वरना ऐसी चीज़ बनाइए जो आपसे आकर के लोग सामान खरीद खरीद करके ले जाएँ और निश्चित रूप से उसे बनाते भी हो गया। नीचे से एक Chandra parvat रेखा ने भी बुध पर्वत को देखा, यानी दिमाग के अंदर सिर्फ और सिर्फ योजनाएं बना करके तरक्की प्राप्त करना, धन प्राप्त करना ऐसा, और साथ ही साथ बहुत ही व्यापारिक मजबूत रेखा आपके पास है, यानी आपके ब्लड के अंदर ही केवल बुद्धि काम करती है, तो व्यापार के लिए इसमें कोई भी शक नहीं है। अब बात करते हैं आपकी Bhagya rekha के बारे में। देखिए, मैंने हमेशा बताया है कि यहाँ नीचे Chandra parvat से निकले तो थोड़ा सा अपने किसी ना किसी बुरे आदतों से व्यक्ति को बचना चाहिए। कई बार व्यक्ति ऐसा स्मोकिंग ज़्यादा करता है, कभी ड्रिंकिंग ज़्यादा करता है, कभी-कभी गलत संगत में भी पड़ जाता है, तो उससे गलत संगत लोगों से, गलत संपर्क के लोगों से मिलना। यहाँ से सूर्य रेखा का संबंध भी है, फिर वही संबंध आ रहा है कि दूर के लोगों से जुड़ें, लाभ। देखिए, ये Bhagya rekha आपको चमकेगी यहाँ दो, ये दो Bhagya rekha का मतलब ये होता है, ये सपोर्टिंग रेखा एक बराबर में आपके चल रही है। इससे दो काम का मतलब नहीं है, इसका मतलब है कि यदि कोई भी जीवन में आपको अनावश्यक रूप से डाउन आएगा तो ये दूसरी Bhagya rekha इसका सपोर्ट करेगी और आपको उस गर्त में गिरने नहीं देगी और आपको थोड़ा सा डाउन आने के बाद फिर उसी हाइट पर ले जाएगी। इस प्रकार की Bhagya rekha आपके पास में अच्छी खासी यहाँ पर है। इसके बाद में बात करते हैं हम यहाँ पर सीधा सीधा आपके जो है पहले बात करता हूँ Shukra parvat के बारे में। Shukra parvat को देखता हूँ तो यहाँ Shukra parvat ठीक है, यानी कुल मिलाकर संसाधन भी ठीक है, पत्नी के साथ संबंध भी ठीक है और अपने आप में सामान्य रूप से जो संसाधन व्यक्ति को चाहिए वो सब आपके पास भी है। तो ये इस प्रकार का यहाँ पर संतान रेखा स्पष्ट आपके हाथ से नहीं चमक रही, वो पत्नी के हाथ से पता चलती है। चलिए मैं बात करता हूँ आपकी यहाँ पर Aayu rekha के बारे में। ये Aayu rekha है यहाँ, ठीक है, और इस Aayu rekha के एक बराबर जरा सी बच गई, अगर इसके साथ टच हो जाती तो ये दीप बना जाती, फिर मुसीबत हो जाती आपके लिए। तो ये बराबर से जो निकल गई, ये सपोर्टिंग मंगल रेखा है। इसने काम क्या किया, Aayu rekha आप देखोगे तो आपको लगेगी देखने में पैंसठ वर्ष, लेकिन इसका जो पूरक है वो मंगल रेखा ने किया, यानी पिछहत्तर वर्ष तक पहुंच गई। आगे भी ये रेखाएं बढ़ती रहती हैं, तो कुल मिलाकर आपकी 75 की एज भी है। तो आपका हाथ मैंने पूरा पढ़ा, अब मैं आपको बताने वाला हूँ आपके सवालों के जवाब। आपने कहा मेरा पहला क्वेश्चन ही ये है कि मेरी रेंट पर दुकान है और वो शॉप मेरी जो है परचेज कर पाऊँगा कि नहीं। जहाँ आपकी एज जो चल रही है वो 37 है, तो कुल मिलाकर के सैंतीस वर्ष और सैंतीस यहाँ गई, इसके बाद ब्रैकेट्स है, सपोर्टिंग राइम भी है, सूर्य पर भी बन रहा है। मुझे लगता है लगभग लगभग उनतालीस से लेकर और इकतालीस के बीच में आपको प्रॉपर्टी का योग। अब उसमें मैं ये नहीं कह सकता कि वो दुकान आप जो है जो खरीदेंगे, वो दुकान जो है दुकान खरीदेंगे या मकान खरीदेंगे। मेरे हिसाब से उनतालीस से इकतालीस के बीच में आपको किसी प्रॉपर्टी खरीदने का योग है, तो इसको इसमें आप दुकान ही खरीद लीजिएगा अगर दुकान बिके बिके तो। चलिए अब बात करते हैं हेल्थ कैसी रहेगी फ्यूचर में और मेरी आगे कितनी एज कितनी है। तो एज में आपकी बता चुका। हेल्थ का जहाँ तक सवाल है, हेल्थ के इश्यूज़ अचानक हाथ के अंदर आते हैं और वो गायब। अभी वर्तमान की स्थिति में कोई हेल्थ के इश्यूज़ नहीं है, तो मैं उसके बारे में आपको बहुत आगे तक बताकर ना डराना चाहता हूँ ना खुश करना चाहता हूँ। तो यहाँ अभी कोई इश्यूज़ नहीं है। मेरी गोल्डन पीरियड कभी आएगी या ऐसे ही ऊपर नीचे चलता रहेगा? देखिए सर, यहाँ बात यह है कि जब आदमी अपने पड़ोस में, बराबर में, सामने, पीछे, आगे देखता है, तब उसको पता लगता है कि अपने जीवन में वो कहाँ है। ये कोई ख़राब रेखा नहीं देख रहा हूँ मैं हाथ के अंदर। आपके जीवन के अंदर जो भी चीज़ है वो लगातार, मैंने बृहस्पति की उंगली से ही बता दिया था आपको और शनि की उंगली से, निरंतरता तरक्की की तरफ ही आप बढ़ेंगे, आगे की तरफ। और ये कोई ख़राब हाथ नहीं है कि आप जो है ये ऊपर नीचे चलता रहेगा। व्यापार है उसमें ऊपर नीचे चलता है, लेकिन आप लगातार प्रगति पथ पर आगे चलते हैं। तो गोल्डन पीरियड कोई ख़राब पीरियड नहीं है, आगे आगे आप आगे बढ़ रही हैं। सर मैं जो काम करता हूँ क्या मुझे वही काम करना चाहिए या मैं कोई और लाइन में कभी काम करूँ? जिस दिन दूसरी लाइन में काम कर लिया उस दिन पता लग जाएगा कि आपका जुड़ा हुआ धन भी बराबर हो जाएगा। इसलिए कृपया करके लाइन न बदलें, कहीं कोई लाइन बदलने की रेखा यहाँ पर नहीं है। मैं जिसके साथ भी काम करता हूँ पूरी लॉयल्टी के साथ करता हूँ, बट मेरे लिए कोई लॉयल क्यों नहीं रहता? देखिए मैं बताता हूँ क्या होता है। आप हृदय रेखा से बहुत मन के अच्छे आदमी हैं, आपकी Mastishk rekha में भी कोई उलझन नहीं है। क्या बुरा है? अच्छा आदमी होना क्या बुरी बात है? तो आपको ये दुनियादारी के हिसाब से समझना पड़ता है। मैंने बहुत देखा है कि जीवन के अंदर सैंतीस साल की उम्र तक भी दुनिया को समझ नहीं पाते लोग बाग। आप लोग बागों से धोखा खा चुके हैं, ये ज़रूरी भी था ज़िंदगी में तरक्की के लिए। आगे से समझ कर रहिए, आदमी की पहचान करके चलिएगा। आगे आपका सवाल है, इन फ्यूचर मेरे बच्चे मेरे लिए कैसे रहेंगे? बच्चों की जन्म पत्री दिखलाइए, बच्चों के हिसाब से बता देंगे। आपके यहाँ से तो इतना ही लगता है कि आपको बच्चे हैं, तो बच्चे हैं और उनकी भविष्य बात बारे में जानने चाहते हैं, चाहे उनकी जन्मपत्री बनवा सकते हैं या उनकी जन्मपत्री दिखला सकते हैं। अब मैं आपको ज़रूर बताऊंगा कि आप ऐसा क्या करें जो आपके जीवन में और आप नित्य प्रगति पथ पर बढ़ते चले जाएं। इसके लिए बहुत ही सुंदर सा, बहुत ज़्यादा आपको कुछ पूजा पाठ नहीं करनी है, सिर्फ और सिर्फ मैं कहूँगा यदि आपको थोड़ा सा समय मिलता है तो अपनी ऑफिस, अपनी दुकान पर श्री सुक्तम का नित्य पाठ किया कीजिएगा। फिर देखिए आपके जीवन में आपको तरक्की मिलेगी। नग अक्की बात है, आपने यहाँ पर इस उंगली में अगर पन्ना पहन रखा है तो बहुत बढ़िया है, कोई दिक्कत नहीं है, आप पन्ना पहन सकते हैं। मेरी तरफ से पन्ना, मेरी तरफ से आपको बनता है फायर ओपल, तो फायर ओपल आपकी तरक्की के लिए ज़्यादा उपयुक्त रहेगा। तो ये सब चीज़ें मैंने बताई, इतना करिए, जीवन में सुखी रहिए, यही मेरी शुभकामनाएं। नमस्कार।